Hello everyone, welcome back to my channel. सबसे पहले आप सभी को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम बनाएंगे नारियल के लड्डू, जो घर पर बड़ी ही आसानी से बनाए जा सकते हैं और व्रत में बाहर की मिलावट वाली चीज़ों को खाने से हम बच सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं नारियल के लड्डू। इसके लिए हमने थोड़ा सा यानी एक चम्मच के करीब हमने छोटी चम्मच के करीब देसी घी ले लिया है और उसके अंदर हमने एक कटोरी डेसिकेटेड coconut यानी नारियल का बुरादा डाल के इसको हमने धीमी धीमी आंच पर थोड़ा सा भून लेना है, लेकिन इसका हमने कलर चेंज नहीं होने देना है। और अब दूसरी तरफ हम एक मिक्सी का जार लेंगे, उसके अंदर घर की जो मलाई होती है आधी कटोरी वो मैंने मलाई ली है और उसके अंदर हम एक कटोरी मिल्क पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा केसर के पाँच सात धागे जो हमने थोड़े से दूध में भिगो लिए थे उसको डालेंगे और इसमें से हम थोड़ा सा केसर का कलर और थोड़ा सा दूध हम बचा लेंगे बाद में पेड़ों या लड्डू के ऊपर इसको डेकोरेशन के लिए। और अब हम इन सभी चीज़ों को हम मिला के मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। दूसरी तरफ हमारा नारियल का बुरादा बन कर के तैयार हो गया है, भुन गया है। अब हम इस सारे मिश्रण को नारियल के बुरादे में डाल के मिक्स करेंगे और आंच को हमने धीमा ही रखना है, हमने तेज़ आंच नहीं करनी है और इसको हम धीरे धीरे दो चार मिनट के लिए पकाएंगे। उसके साथ ही अब हम इसमें डाल देंगे मीठे के लिए चीनी, या आप इसमें जो भी देसी खांड डालना चाहे वो डाल सकते हैं। और इसको हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। दो तीन मिनट में ही ये हमारा मिश्रण बिल्कुल बन कर के तैयार है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे और ठंडा होने के बाद अब हम इनको किसी भी शेप में लड्डू या पेड़े आप किसी भी तरह से बना सकते हैं। तो ये लीजिए हमारे लड्डू तैयार हैं।
तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर अवश्य करें। तो मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।